नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों, आज फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। दोस्तों, EPFO की तरफ से ताज़ा खबर निकल कर आ रही है, जिसकी जानकारी मैं आपको यहाँ पर देने जा रहा हूँ। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हाई कोर्ट में मामला चल रहा है और दोस्तों बड़ी खुशखबरी भी यहाँ पर निकल कर आई है, जो हाल ही में कोर्ट की तरफ से अपडेट आया है, वह मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। और साथ दोस्तों नई पेंशन योजना की भी शुरुआत होने जा रही है। मीटिंग में क्या बदलाव किए गए हैं, क्या जानकारी दी गई है, वह सभी जानकारी मैं आपको यहाँ पर देने वाला हूँ। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आपसे निवेदन करूँगा कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी कि EPFO व्यक्ति को बेहतर और निश्चित पेंशन प्रदान करने के उद्देश्य से एक नई पेंशन योजना की तैयारी कर रही है, जिससे कि व्यक्तियों को पेंशन दी जा सके और उसमें अच्छे से दोस्तों उनका जो भविष्य है वह सुधार सके। दोस्तों, पेंशन योजना उन्नीस सौ पचानवे के अंतर्गत न्यूनतम पेंशन यानी कि जो कम पेंशन है उसको बढ़ाने की लगातार मांग की जा रही है। ये सभी आप जानते ही हैं कि काफ़ी लंबे समय से मांग की जा रही है कि जो न्यूनतम पेंशन है उसको बढ़ाया जाए। साथ ही दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस संबंध में तो अभी तक कोई जो फैसला है नहीं लिया गया है, लेकिन यह मामला हाई कोर्ट में चल रहा है। अब दोस्तों हाई कोर्ट में यह मामला चल रहा है, लेकिन बताया गया है कि नई पेंशन बनाने की तैयारी की जा रही है। अब नई पेंशन में आपको क्या करना होगा और किस प्रकार से लाभ मिलेगा वह भी मैं आपको इस वीडियो में ही बताने वाला हूँ। साथ ही दोस्तों आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि जैसे सुप्रीम कोर्ट से कोई भी फैसला या फिर कोई भी यहाँ पर विचार विमर्श जो है वह किया जाता है तो मैं आपको इस चैनल के माध्यम से जल्द ही जानकारी ज़रूर दूंगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं कि यहाँ पर जो EPFO है वह किस प्रकार से और क्या स्कीम यहाँ पर लाने वाले हैं। तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि EPFO नई फिक्स्ड पेंशन स्कीम लाने की तैयारी में है, यानी कि जो फिक्स पेंशन होगी आपकी वह पेंशन लाई जाएगी। और दोस्तों निश्चित पेंशन की जो राशि है जो राशि है वह योगदान के आधार पर तय की जाएगी। यानी दोस्तों जिस प्रकार से आप चाहेंगे उस प्रकार से ही आप पेंशन को ले पाएंगे। दोस्तों आपको जो पेंशन चाहिए होगी उसी हिसाब से आपको अंशदान करना होगा। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना है। जिस प्रकार से भी आपको पेंशन चाहिए होगी उसी प्रकार से आपको अंशदान करना होगा। इसमें आपको कुछ इन्वेस्टमेंट करना होगा। अगर आप एक कर्मचारी हैं तो दोस्तों आपका यहाँ पर पीएफ कटेगा और पीएफ के हिसाब से दोस्तों आगो आगे आपको पेंशन दी जाएगी। वहीं मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अगर यहाँ पर बात करें तो दोस्तों नई पेंशन के अंतर्गत निश्चित पेंशन राशि चुनने का विकल्प भी होगा। यानी कि यहाँ पर बताया कि निश्चित पेंशन राशि चुनने का विकल्प भी होगा और इसमें स्वरोजगार और निजी कर्मचारी भी पंजीकरण कर सकेंगे। यानी कि जिसका स्वयं का रोजगार होगा वह भी पंजीकरण कर सकेंगे और जो निजी जो प्राइवेट कर्मचारी होते हैं दोस्तों वह भी इसके लिए पंजीकरण कर सकते हैं ताकि उनको आगे पेंशन मिलते रहे। लेकिन इसमें आपको कुछ इन्वेस्टमेंट करना होगा तभी दोस्तों आपको पेंशन आगे मिल पाएगी। कर्मचारी है तो आपका पीएफ कटता रहेगा और दोस्तों पीएफ के आधार पर ही आपको आगे पेंशन मिलती रहेगी या फिर आप अपना पीएफ निकाल भी सकते हैं। सही दोस्तों, पेंशन की राशि भी वेतन और शेष सेवा अवधि के आधार पर तय की जाएगी। यानी कि जो आपकी पेंशन की राशि होगी वह आपके वेतन के आधार पर, आपके वेतन में कितना पीएफ कटता है, किस प्रकार से आपका वेतन है या फिर जो सेवाएं अवधि है उसके आधार पर ही आपकी जो पेंशन होगी वह दोस्तों पी EPFO के अंतर्गत तय की जाएगी। तो जैसे कोर्ट द्वारा कोई फैसला यहाँ पर आता है तो दोस्तों आपको जानकारी ज़रूर दी जाएगी। सही दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ईपीएस का वर्तमान जो नियम है, जो चल रहा है नियम, उसके बारे में भी एक बार यहाँ पर जान लेते हैं। तो दोस्तों बताया गया है कि कर्मचारी भविष्य निधि यानी कि EPFO में शामिल होने वाले व्यक्ति स्वतः ही ईपीएस में शामिल हो जाते हैं। नियमों के मुताबिक कर्मचारी अपनी बेसिक सैलरी का 12% जो पीएफ है जमा करता है। वही दोस्तों दूसरी जो दूसरा हिस्सा होता है, दूसरा हिस्सा कर्मचारी के नाम पर नियोक्ता की ओर से पीएफ में रखा जाता है। दोस्तों वहीं दूसरी ओर ईपीएस को नियोक्ता के भुगतान का आठ पॉइंट तैंतीस प्रतिशत प्राप्त होता है। यानी ईपीएस बेसिक सैलरी में ईपीएस बेसिक सैलरी के आठ पॉइंट तैंतीस फीसदी यानी कि प्रतिशत के बराबर हो जाता है। हालांकि दोस्तों उच्चतम जो पेंशन होती है, उच्चतम पेंशन योग्य वेतन पंद्रह हज़ार रुपये प्रति माह है। यानी अगर यहाँ पर अगर वेतन लगाया जाए तो दोस्तों पंद्रह हज़ार रुपये है और ऐसे में पेंशन फंड में अधिकतम बारह सौ पचास रुपये प्रति माह रखा जाता है। यानी दोस्तों आपका जो पीएफ है दोस्तों आप यहाँ पर जान सकते हैं कि आपकी जो सैलरी है पंद्रह हज़ार रुपये है और आपका जो पीएफ है वह कितना होता है। तो चलिए दोस्तों ये तो थी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक। और जैसे सरकार द्वारा या फिर हाई कोर्ट द्वारा यहाँ पर कोई भी फैसला लिया जाता है, सुप्रीम कोर्ट द्वारा कोई भी फैसला लिया जाता है, तो मैं आपको इस चैनल के माध्यम से एकदम जानकारी दूंगा। तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके रखिएगा, क्योंकि जैसे ही फैसला आता है तो मैं आपको इस चैनल के माध्यम से तुरंत जानकारी दूंगा और आप तक तुरंत जानकारी पहुंच सके। दोस्तों निवेदन यह करते हैं कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाला जो नोटिफिकेशन है नोटिफिकेशन आपको मिल सके। साथ ही दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपका EPFO से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, मैं आपके सवालों के जवाब देने के लिए तत्पर रहूँगा। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। तो दोस्तों आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।